हेलो स्टूडेंट, आप सब लोगों को मोस्ट वेलकम। आप लोग मेरा वीडियो कैसे लगा इस चीज़ को आप कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताया करें। आज हम आप लोगों को JEE Mains and Advance Level के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहे हैं। इसे आप लोग ध्यानपूर्वक समझें, आप वीडियो को लास्ट तक अच्छी तरीके से देखें, जिससे हर छोटी छोटी बातें आपके समझ में आए। ये स्टैंडर्ड जो है मैं JEE Mains and Advance Level से बनाने बनाया हुआ हूँ और उसको आप लोग समझें। देखिए क्वेश्चन पहला है, पहला क्वेश्चन इस सीरीज़ से लिया हुआ है, सीरीज़ जो है एपी से। If A one, A two, A three और A four hundred one are terms of an A P I such that one upon A one A two plus one upon A two A three plus one upon A three A four plus so on one upon A four thousand into A four thousand one is equal to ten दिया हुआ है, and A two plus A four thousand is equal to fifty दिया हुआ है, and A one minus A four thousand one का mod is equal ten lambda दिया हुआ है। Then find lambda. तो स्टूडेंट लेमडा की वैल्यू यहाँ फाइंड करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एडवांस लेवल के स्तर से एक क्वेश्चन है, इसे आप समझें ठीक से। एपी का है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का, तो ध्यान दें ये क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसमें सबसे पहले आप इस स्टार्टिंग ध्यान दें कैसे करेंगे, क्योंकि इनटू में है तो इसको फैक्टर में करना है, माने दो पार्ट में प्रत्येक के दो दो पार्ट करना चाहते करना होगा, तभी जाके सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई होगा। तो इसके लिए जैसा आप जानते हो कॉमन डिफरेंस जो होता है ये एपी में, कॉमन डिफरेंस जिसको डी कहते हैं, वो क्या होता है, A two minus A one या A three minus A two, ऐसे होगा, क्योंकि A one A two A three से लेकर के ए फोर थाउजेंड वन तक सीरीज दी हुई है, इस उसको डी कहते हैं। तो यही डी से स्टूडेंट अगर गुणा मल्टीप्लाई कर दें ऊपर, तो उतने का फिर डी से भाग कर देंगे, तो यहाँ से ये इसका काम शुरू हो जाएगा, यहाँ से इसका जो सरलीकृत शुरू हो जाएगा। तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड में पहले लिखता हूँ, डी से मैं डिवाइड करता हूँ और डी से ऊपर मल्टीप्लाई भी करता हूँ। तो D upon A one A two plus D upon A two A three plus D upon A three A four plus so on D upon A four thousand into A four thousand one, ये है इज इक्वल। पहले लेफ्ट को लिखते हैं, राइट में टेन है लिख दीजिए उसको भी, वो भी टेन है लिख दीजिए। तो इसको अब स्टूडेंट सॉल्व करेंगे तो ये होगा डी की वैल्यू रखते जाएँ, ये डी तो उसी पर लिख रहने दीजिए, ये डी को हल करने क्योंकि ए वन ए टू है तो इसी में इसको तोड़ेंगे, तो A two minus A one divide by A one A two प्लस फिर डी है, यहाँ ए टू ए थ्री है तो क्या करेंगे, A three minus A two divide by A two A three. इसी प्रकार से आगे बढ़ते जाएंगे, A four minus A three divide by A three और ए फोर। इसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर इसमें तोड़ेंगे A four thousand one minus A four thousand divide by A four thousand into A four thousand one is equal to ten. ये है, ठीक। अब इसको आप इसका डिवाइड जो है दोनों में कर, करेंगे तो यहाँ से जैसे इसमें A two upon A one A two divide करेंगे तो ए टू ए टू कट जाएंगे, तो क्या होगा वन अपान ए वन। इस बार से यहाँ करेंगे तो ए वन कट जाएगा तो वन अपान ए टू ये मिलता जाएगा। इस प्रकार से फैक्टर हो गया। यहाँ से प्रक्रिया डी से जब गुणा हमने किया भाग किया तो ये काम बनना शुरू हो गया। अब इसमें कट जाएंगे तो सरलीकृत हो जाएगा। यहाँ भाग करेंगे तो one upon A two minus one upon A three, यहाँ से one upon A three minus one upon three three कटेगा तो वन अपान ए फोर। इसी प्रकार इस समान आगे जाएगा तो यहाँ करेंगे तो ये फोर थाउजेंड वन कटेगा तो one upon A four thousand minus यहाँ ए फोर थाउजेंड कट जाएगा, A one upon A four thousand one, ठीक है, इज इक्वल टू टेन, ये बचा हुआ है। इसको अब देखिए ये माइनस में है ये प्लस में, इसे माइनस ये प्लस, ऐसे ये माइनस फिर आगे प्लस मिलेगा, ऐसे करते इसके पहले वाला भी कट जाएगा स्टूडेंट है, ये भी कट जाएगा। ये सबसे लास्ट में है, सबसे ग्रेटर है, बड़ा है, चार हज़ार एक है ए के वैल्यू में, इसमें ये चार हज़ार एकवां पद है ये, तो इस इसको काटने वाला यहाँ नहीं मिल पाएगा। तो ये शुरू में ये पहला वाला भी नहीं कट पाएगा, तो यही बच जाएगा, इसी को लिखना है। तो वन अपॉन डी यह one upon A one minus one upon A four thousand one, ठीक है, इज इक्वल टू टेन, ये हो गया। अब इसका आप एलसीएम ले लीजिए तो वन अपॉन डी एलसीएम लेंगे तो कितना होगा ए वन और ए फोर थाउजेंड वन, ये ए वन का कैंसिल होगा, ए फोर थाउजेंड वन हो जाएगा, माइनस ए फोर कट जाएगा तो ए वन हो जाएगा, इज इक्वल टू टेन। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ तक समझ में आया सब लोग आप लोगों के, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने डी से मल्टीप्लाई करके बनाया, ये तो ध्यान दीजिए, इसको आप ठीक से समझ लें और फेयर बना के उतारना भी शुरू कर दें, उतार लीजिए करिए। मैं इसको अब आगे बढ़ूँगा, इसको ऊपर रेस कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं मिटा रहा हूँ इसके आगे। अच्छा, इसमें चूँकि अभी ये भी है लिखना, ये भी ध्यान दीजिएगा, तो इसको हम यहीं पर लगा दें, ज़्यादा सही रहेगा स्टूडेंट, ध्यान दें। इसके बाद मैं यहाँ लिखता हूँ, इसको ध्यान दीजिएगा यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वन अपान डी ये है, और ये इस ध्यान देखिए, ये जो ए फोर थाउजेंड वन है, ये समांतर श्रेणी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के जैसे ए एनवा ए एनवा पद हो या तो क्या A plus N minus one D होता है। तो ए फोर थाउजेंड वन है, आप जानते हो एनवा पर N is equal to A plus N minus one D होता है। तो यहाँ पर ए चार हज़ार वन वहाँ पद होगा, तो ए फर्स्ट पद, फर्स्ट पद यहाँ वन माना गया है, चूँकि वन शुरुआत है इसलिए वन लिख दूंगा, ए वन प्लस यहाँ पर कितना चार हज़ार एक माइनस वन तो कितना हो जाएगा चार हज़ार हो जाएगा इंटू डी हो जाएगा। तो ये स्टूडेंट ये हो जाएगा एच फोर थाउजेंड वन की वैल्यू जो होगी क्या प्रथम पद A one plus four thousand into D, ठीक है, ये हो जाएगा। और फिर माइनस ए वन है, ठीक है, डिवाइड बाई डिवाइड है A one into A four thousand one, ये हुआ। ये ए माइनस ये प्लस कैंसिल हो जाएगा, जब इसमें कट जाएगा तो ये डी इंटू में बचेगा ये इसके साथ, तो ये डी ये डी भी कट जाएगा, अब बराबर कितना है टेन रहेगा। अब ये जीरो से ये जीरो भी कट जाएगा, ठीक है, तो कितना हुआ फोर थाउजेंड माने फोर हंड्रेड बचेगा, four hundred divide by A one into A four thousand one is equal to one, ठीक है, ये वन होगा। अब बाई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो A one into A four thousand one, ठीक है, A one into A four thousand one is equal to four hundred, ठीक है स्टूडेंट, ये जो है बचेगा, इसको आप नंबर वन मान लीजिए, ये इसका जो मल्टीप्लिकेशन चार सौ के बराबर आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हुआ, ये मान लगा लिख दिया और इसको हल करने इतना आया। अब इसके बाद ये देखिए अगला, उसे भी आगे दिया है ए टू वन सेकंड टर्म और A four thousand, A four thousand पद, इन दोनों का सम फिफ्टी दिया हुआ है, इसको समझिए। तो ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का दूसरा पद है और ये चार हज़ार जो लास्ट से दूसरा पद है, है ना, चार हज़ार एक तक है, इसके पहले आएगा, है ना, तो इसको समझिए। अब इधर इसको मिटाते हैं, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे आप पढ़ेंगे तो ये ज़रूर आपको एडवांस में काम करेगा, एडवांस में इसी ट्रायल लेवल का क्वेश्चन आएगा, वहाँ आपसे बन जाएंगे, ध्यान से समझेंगे तो। तो ये हो गया। तो <coughs> अब इसको देखिए, जैसा आप जानते हो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में जैसे ए वन है, ए टू है, इस प्रकार से लास्ट में ए एन है, ठीक है, या उससे पहले क्या होगा, ए एन माइनस वन भी होगा। तो आप इसमें जानते हो कि इक्विडिस्टेंस हो, है ना, माने sum of equidistance from initial एवं टर्मिनल, माने प्रारंभ से और अंत से समदूरस्थ के पदों का जो सम होगा वो क्या होगा, प्रथम पद और अंतिम, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म के सम के इक्वल होगा। ये आप जानते हो, sum of equidistance of starting and last, ठीक है, is equal to first sum of first term and last term. इसका मतलब ये प्रॉपर्टी भी होती है अर्थमेटिक में। तो इसका मतलब होगा अगर सेकंड प्रथम से दूसरा पद लें तो अंत से भी दूसरा लें, माने समान दूरी पर रहना चाहिए। जैसे प्रथम से दूसरा तो अंत से दूसरा, अगर प्रथम से फर्स्ट से प्रथम से तीसरा ले लें तो अंत से भी तीसरा लेना पड़ेगा और उनका सम, तो ये प्रथम से दूसरा हुआ तो अंत से दूसरा क्या हो जाएगा, ए एन माइनस वन हो जाएगा। इनका सम जो है फर्स्ट टर्म यानी ए वन और लास्ट टर्म ए वन और ए एन लास्ट टर्म हो जाएगा। तो प्रथम ये भी हुआ, प्रथम ये भी हुआ, ठीक है, प्रथम प्रथम शुरुआत से प्रथम, अंत से प्रथम, और ये प्रथम से द्वितीय, ये अंत से द्वितीय, इस प्रकार का सम ये हुआ करता है, ये प्रॉपर्टी होती है इसके लिए। अब यहाँ आप देखिए ये क्वेश्चन में ए टू और ए फोर थाउजेंड दिया हुआ है, इसका मतलब क्या होगा, सेकंड टर्म क्या होगा यहाँ पर, सेकंड टर्म ए टू होगा और लास्ट टर्म, अब यहाँ इसको ध्यान दें, यहाँ पर इसको यहाँ पर कितना लिखेंगे, ये आपका फोर थाउजेंड वन होगा और इसके पहले क्या होगा, ए फोर थाउजेंड होगा, ठीक है, ये होगा। तो सेकंड टर्म ये होगा A two plus A four thousand, ये प्रथम से दूसरा अंत से दूसरा, ये हो गया। तो किसके हो, किसके बराबर होगा, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म के, तो फर्स्ट टर्म और ये लास्ट टर्म के सम के बराबर, यानी A one plus A four thousand one के सम के बराबर हो जाएगा, ठीक है। ये प्रॉपर्टी हो गई ए पी की प्रॉपर्टी। अब यहाँ देखें, यहाँ पर किसी की वैल्यू दी हुई है, इसका मान दिया हुआ देखिए A two plus A four thousand की वैल्यू फिफ्टी दी हुई है, तो इसके आप फिफ्टी रख देंगे तो ये भी फिफ्टी उसके बराबर हो जाएगा, कहने का मतलब बराबर फिफ्टी होगा। इससे ये निकला है कि A one plus A four thousand one की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी आ गई। इससे क्लियर हो गया कि A one plus A four thousand one is equal to fifty, ये आपका दूसरा नंबर हो गया। ये फर्स्ट हुआ, ये इंटू में निकला, ये प्लस सम में निकल आया, दोनों की वैल्यू निकाल लिए। अब आप ध्यान दें, अब हम इसके आगे चलें, इसका देखो A one minus A four thousand one का मॉड ये आपको निकालना है, और वो टेन लेमडा है तो उसके कंपेरिजन करके लेमडा की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। अब ये, ये देखिए इसको निकालना है, तो स्टूडेंट जैसा आप जानते हो, जैसा आप जानते हो कि ए स्क्वायर हो या इस ये मॉड ऑफ ए स्क्वायर होता है, हम्म, ये होता है, ठीक है, जानते इसको होता है। तो यहाँ पे ही लेके चलूँगा, यानी A one minus A four thousand one का होल स्क्वायर लेके चलेंगे। इसी को हम सकते हैं A one minus A four thousand one के मॉड का स्क्वायर, दोनों सेम होता है, ठीक है।
हाँ, इस प्रकार से इसको आगे देखिए। अब इसके बाद जैसे जानते हो ये माइनस का वर्क कर रहे हैं तो इसे हमें जो गिवन है उसमें ले चलना है। तो गिवन क्या है, प्लस में गिवन है, तो इसको हमें प्लस में बनाना है। तो इसे कक्षा दस में फार्मूला भी पढ़े हो ना कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर करना है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये होगा ए प्लस बी का whole square minus four A B, क्योंकि प्लस टू ए बी आएगा, प्लस फोर माइनस फोर लगा दिए तो दो कट जाएगा, दो इसमें आ जाएगा, इसके बराबर आना चाहिए। इस प्रकार से कर सकते हैं। तो ये इसको लिखेंगे A one plus A four thousand one का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया। फिर इसका माइनस लगा देंगे, क्योंकि यहाँ ध्यान दें माइनस हमको लाना है, इसमें से प्लस मिलेगा तो minus four times of A one into A four thousand one, ये हो गया स्टूडेंट। अब इसमें देखिए इसका मान अब आपको प्राप्त है, ये निकाल चुके हो सेकंड से, कितना फिफ्टी, पचास का वर्ग कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ हो जाएगा, पचपन पच्चीस है ना, पच्चीस सौ minus four A one eight A one into A four thousand one का मान ये कितना निकला है, इसका मान अभी निकालो ना फर्स्ट से, चार सौ था, फोर थाउजेंड। अब इसको हल कर लीजिए, ये हुआ पच्चीस सौ माइनस चार सौ को सोलह सौ बराबर कितना हो जाएगा, नौ सौ। ठीक है स्टूडेंट, ये नौ सौ हो गया। इसका मतलब इसका स्क्वायर नौ सौ आया, तो इसका मतलब फिर A one minus A, A one minus A, A four thousand one का माड वर्ग हटेगा तो अंडररूट लग जाएगा, उधर का अंडररूट करेंगे तो नौ सौ को कितना होगा, थर्टी हो जाएगा। इस प्रकार से ये मान प्राप्त हो गया। इसको चाहे थर्ड मान लीजिए, तीसरा मान लीजिए, ठीक है। तो अब आप देखिए क्वेश्चन में अपना ये क्वेश्चन गिवन है बराबर टेन लेमडा, और ये देखो इतना हम निकाल लिए हैं थर्टी के बराबर, तो इसकी हम कंपेयर इससे कर लें तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए A one minus A four thousand one, four thousand one का मॉड इज इक्वल कितना लिखा हुआ है, टेन लेमडा। तो इसे कंपेरिजन करेंगे, लेफ्ट बराबर है तो राइट बराबर हो जाएगा, therefore ten lambda is equal thirty, zero zero cut जाएगा, इसका lambda is equal to three student, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, इस प्रकार से ये क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, इसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ें समझें तो सारी बात आपकी समझ में आ जाएगी, कहीं कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है, थोड़ा सा ये फार्मूला लगाना पड़ा, ठीक है ये, और इसके बाद जो फर्स्ट जो अर्थमेटिक की प्रॉपर्टी होती है कि प्रारंभ से अवंश से समदूरस्थ पदों यानी टर्म का सम फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म के सम के इक्वल होता है, वो प्रॉपर्टी हमने लगाया, ये लगा करके इसको हल किया, वैल्यू लगते चले गए, अभी माइनस का मान निकाल लिया प्लस के फॉर्म में, तो यह निकाल लिया, इसको हल करके इस प्रकार से कंपेरिजन कर दिया तो लेमडा की वैल्यू फाइंड आउट हो गई। ठीक है स्टूडेंट, ये आपका पहला क्वेश्चन है। अब आप क्वेश्चन नंबर टू दूसरा देखिए।
क्वेश्चन नंबर दूसरा भी बहुत ही इंटरेस्टेड, एडवांस और मेन से रिलेटेड, इसे आप ध्यानपूर्वक समझें। क्वेश्चन नंबर टू, टू है let X Y Z belong to R plus, यानी रियल प्लस यानी पॉजिटिव नंबर में है। If the least value, least value of expression, expression की मैंने व्यंजक यानी समीकरण के रूप में लिखा हुआ है, X cube upon four Y plus Y upon eight Z square plus one plus Z divide by two X is A by B. माने इसका लीस्ट वैल्यू ऑफ एक्सप्रेस, इसका लीस्ट मान कितना है, ए अपॉन बी के है। Then find A plus B, इसकी वैल्यू आपको फाइंड, ए प्लस बी का मान कितना होगा, ठीक है, ये है। अब स्टूडेंट इसको समझिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही समझ वाला क्वेश्चन है। इसको जो स्टूडेंट टैलेंट होगा तुरंत उसको पकड़ लगे लेगा और तुरंत लगाना शुरू कर देगा। ध्यान दें, इसको लीस्ट वैल्यू कहा, कम से कम मान पर पूछा जा रहा है और ये तीनों जो वेरिएबल हैं वो पॉजिटिव नंबर के हैं, रियल पॉजिटिव नंबर हैं। और ये व्यंजक एक्सप्रेशन जो लिखा है इसको तीन टर्म माने फर्स्ट सेकंड और थर्ड, तीन टर्म में दिया हुआ है। जब कभी इस प्रकार से पॉजिटिव हो वेरिएबल या तीनों टर्म पॉजिटिव हो और लीस्ट वैल्यू पूछा जाए तो उसमें स्टूडेंट ध्यान रखिए आप लोग, वो ए एम जी एम जो फार्मूला जानते हो कि A M greater than R equal G M होता ना, तो वही फार्मूला यहाँ लागू करेंगे। तो लिखेंगे इसको हम लोग, क्योंकि हम we know that, we know that हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं, A M greater than R equal G M. Arithmetic mean जो है गुणोत्तर मीन, जो है गुणोत्तर मीन से बड़ा या बराबर होता है। जब कभी लीस्ट वैल्यू कहे, देखिए अब ये देखिए इधर लेस है, इधर लीस्ट वैल्यू हो जाएगी, हाँ, तो इसी प्रकार इसमें लगता है ये। और तीनों ध्यान दे, जो जी एम की जो माने जो फैक्टर हो पर टर्म हो वो पॉजिटिव रहनी चाहिए, क्योंकि जीएम में जो अंडर रूट करेंगे अगर कोई टर्म निगेटिव हो जाएगा तो कॉम्प्लेक्स में इमेजनरी हो जाएगा, रियल नहीं रह जाएगा। इसे सबसे पहली शर्त यह है कि जो वेरिएबल हो वो पॉजिटिव जरूर होने चाहिए। अच्छा, दूसरी बात यह है स्टूडेंट, जब ये फार्मूला लगाएंगे तो जो तीनों टर्म हैं वो एक दूसरे के अपोजिट रहें, उल्टा रहें, व्युत्क्रम रहें, ताकि मल्टीपल करने पे जीएम में सब कट जाएं। तब तो जब वेरिएबल हट जाएगा तो कांस्टेंट रहेगा तो उसकी वैल्यू निकलेगी। इसलिए ध्या-, इसको सब ध्यान रखना है, तभी क्वेश्चन सॉल्व होगा। अब देखिए इसको हम करते हैं, आपको समझाते हैं। तो देखिए ये लिखा हुआ है, यही शर्त लगाएं, तीन टर्म है, यानी x cube divide by four y plus y upon eight z square plus one plus z upon two x, ये है। अब स्टूडेंट ध्यान दें, इसमें तीन टर्म दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये तीन टर्म है। अब जब ये मैं फार्मूला लगाऊंगा तो गुणोत्तर में जब इसको गुणा करूंगा तो स्टूडेंट कटना चाहिए ना तीनों टर्म को आपस में। हमने बताया जितना पावर वो वेरिएबल में ऊपर रहे उतना ही पावर नीचे रहेगा, तब तो कट पाएगा, चाहे एक्स में हो, चाहे वाई का हो, चाहे जेड का हो। तो यहाँ स्टूडेंट देखो एक्स में तीन पावर है, यहाँ पर तो एक्स में एक ही पावर है, तो अपन जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कट नहीं पाएगा, तो फिर आंसर आपका जीएम नहीं बन पाएगा, वो हल नहीं कर पाएंगे, कांस्टेंट टर्म नहीं निकल, लीस्ट, लीस्ट वैल्यू जो है नहीं निकल पाएगी। ऐसे वाई में देखो, वाई में एक टर्म नहीं है, यहाँ भी एक पावर का तो वाई तो सही है, जेड में आइए, जेड में टू है लेकिन जेड में यहाँ एक ही है, तो मल्टीपल कट नहीं पाएगा। इसलिए सबसे पहले दिए हुए एक्सप्रेशन को इस प्रकार बनाएं कि जितना एक्स वाई जेड में ऊपर पावर हो उतना ही पावर नीचे दिखे, ताकि हम जब गुणा कराएं तो कट जाए तीनों, ठीक है। तो सबसे पहले इसको बनाएंगे तब फिर इसमें रखेंगे। अब देखिए फिर क्या करें, तो ये वाले को तोड़ना चाहिए, पहले तोड़ लेंगे, तो लिखेंगे x cube divide by four y plus y divide by eight z square plus one upon two x plus z upon two x, ऐसा कर लिया। अब स्टूडेंट देखें अब क्या हो जाएगा, तो देखिए आपका एक्स यहाँ तीन है, जबकि यहाँ एक्स एक्स दो ही बार मिलेगा, जेड स्क्वायर दो बार है लेकिन जेड यहाँ एक ही बार मिलेगा। अब भी मल्टीप्लाई करे में नहीं बन पाएगा, ये जीएम में नहीं निकल, जीएम में वेरिएबल रह जाएगा रूट के अंदर, इसलिए नहीं सही है अभी। अब फिर अब सोचिए कि कैसे बराबर हो सकता है, तो ध्यान दें किसी भी कीमत पे एक्स में तीन पावर मिले, मैं तीन बार एक्स मिले और जेड में दो बार मिले, क्योंकि यहाँ दो है तो जेड में ऊपर दो बार मिलना चाहिए तब कट पाएगा, वाई तो ठीक है, है ना, इस प्रकार से। तो इसको अभी और तोड़ेंगे, तो लिखें इसको, हम देखें यहाँ आप तोड़ के लिखते हैं इसको, है ना, क्या x cube divide by four y plus y upon eight z square plus one upon two x plus ये student z upon two x है, इसको हम दो टर्म में तोड़ना चाहें, जैसे ध्यान दें, जैसे वन लिखा हो तो वन को हाफ प्लस हाफ दो बार कर सकते हैं, एक्स लिखा हो तो x by two plus x by two अब दो बार लिख सकते हैं। इसी टाइप में इसको बनाता, बनाना है। तो ये जो जेड बाई टू एक्स है इसको उसका आधा करें तो जेड बाई फोर एक्स हो जाएगा, और फिर जेड बाई फोर एक्स इस प्रकार से हमने तोड़ लिया। अब इसे जोड़ेंगे तो टू जेड हो जाएगा, बटे फोर कट के उतने आ भी जाएगा। इस प्रकार से करना चाहिए। अब स्टूडेंट यहाँ देखिए क्या यहाँ सही है, क्या मल्टीप्लाई करने में जितने वेरिएबल कट जाएंगे, यहाँ तीन पावर, यहाँ तो एक दो तीन कट जाएगा, जेड दो है तो जेड जेड दो बार हो जाएगा, वाई एक है, इस प्रकार से सही है। तो ऐसे सबसे पहले प्यारे बच्चों आप लोग ये जानेंगे कि जब भी इस प्रकार से लीस्ट वैल्यू पूछे, A M greater than G M लगाएं तो जो एक्सप्रेशन हो वो उल्टा होना चाहिए, व्युत्क्रम होना चाहिए, और जितने पावर एक्स में वाई में जेड में ऊपर हो उतने नीचे हो। अच्छा एक्स वाई जेड का सवाल हो चाहे कोई ट्रिग्नोमेट्रिकल का हो, वो सब फंक्शन आपस में इंटू करने में कट जाए तभी ये फार्मूला लग पाएगा और उसी टाइप को बनाना होगा। तो इस प्रकार से हमने इसको बनाया, पहले चार टर्म किया, फिर जब पांच टर्म किए इस प्रकार, तब जाके ये बना। इस लाइक इसमें रखने लायक बन गया। तो ध्यान दें कितने टर्म हो गए, एक दो तीन चार पाँच। तो इन पांचों का अर्थमेटिक मीन क्या होगा, सबको जोड़ करके कितने से भाग करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे, है ना। ये अब ग्रेटर देन आर इक्वल यहाँ हम रख रहे हैं अंडर रूट। अब देखिए अंडर रूट करें तो क्योंकि पाँच है तो पाँच पावर में चढ़ेगा, तो यहाँ क्या करते हैं ध्यान दें, इसको हम लिखें इंटू करेंगे, यानी x cube divide by four y into y upon eight z square into one upon two x into z upon four x into z upon four x, ठीक है। कितना होगा, फिफ्थ रूट रहेगा इसमें, उस क्योंकि पांच पद है तो फिफ्थ रूट चढ़ेगा, तो उस फिफ्थ रूट कैसे लिख दिया जाए, whole power one upon five, ऐसा कर देंगे, ठीक है। ये गुणोत्तर माध्य का हो, गुणोत्तर हो गया, जी जी एम हो गया। अब इसमें देखिए सब कटना चाहिए, जेड स्क्वायर तो ये जेड, जेड में जेड स्क्वायर हो गया, एक्स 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 ये एक्स क्यूब हो गया, वाई वाई कट जाएगा। तो बचा क्या, इसमें ध्यान दीजिएगा। अच्छा इधर उतार लीजिए, ये फाइव का मल्टीपल तिरछा गुणा कर दीजिए, यानी कितना हो जाएगा, x cube divide by x cube divide by four y, ठीक है। वो वो लाइट लिया, वो हम्म। जल्दी नहीं, ठीक है, है मुझे लगा कि देखो स्टूडेंट, हाँ देखिए इस प्रकार स्टूडेंट ये हुआ, हम्म, x cube upon light, light cut गई स्टूडेंट, इसलिए ध्यान रखें थोड़ा, हाँ मुझे लगा कि लाइट कट गई इसमें, वाह, हम्म, तो ये हो गया। अब ये लिख दिया plus y upon eight z square ये हुआ, plus one upon two x plus z upon four x plus z upon four x, ये हो गया। अब ये फाइव तिरछा गुणा कर देंगे, इधर हो जाएगा। और यहाँ देखिए ये डिजिट से बचे हुए हैं, चार है, आठ है, दो है, चार है, चार है, या पाँच, पाँच, वन, वन बाई फिफ्थ है, माने फिफ्थ रूट है। तो फिफ्थ मतलब कोई गिनती मिले पांच बार वही वही मिले तो वो रूट सब इस, वो फिफ्थ समाप्त हो जाएगा। तो देखो चार यहाँ इस आठ को तोड़ लेंगे, फोर इंटू टू में कर देंगे तो चार दूनी आठ, फिर चार तो एक चार ये, एक चार दो, एक चार तीन, एक चार इसमें से एक दो दो चार मिल जाएगा। तो कहने का मतलब कितना one upon four to power कई बार फाइव मार हो जाएगा। अब पावर कितना है वन अपान फाइव, तो इससे फाइव से फाइव कट जाएगा, तो ग्रेटर देन आर इक्वल ये तो फाइव आई डिवाइड बाई फोर ये बचेगा। ठीक है स्टूडेंट, इस प्रकार से ये हो गया। और इधर के टर्म को आप उसी प्रकार फिर लिख दीजिए जैसे प्रश्न दिया है ये, x cube divide by four y plus y upon eight z square plus ये कितना हो गया, इसको वन अपान, ठीक है, टू एक्स प्लस इसको तो करेंगे तो जेड अपान टू एक्स फिर ये हो जाएगा। ठीक, अच्छा इसको इकट्ठा ही कर लें, one plus z by two x कह दें, ये हो जाएगा। इधर अब देखिए ये चीज़ क्या दिया है, इसमें दिया नहीं, ये expression is a by P, माने इसके least value a by b के बराबर दिया भी है, तो इसको आप कितना कह देंगे ए बाई बी, प्रश्न में दिया ही है इसका मान। तो इससे क्या होगा, अच्छा ये लीस्ट वैल्यू दे दिया है बराबर है, तो ए बराबर फाइव हो गया, बी बराबर फोर हो गया, देन इम्प्लाइज क्या हो जाएगा, इससे क्या निष्कर्षण किया, ए बराबर फाइव और बी बराबर कितना हो जाएगा, बी बराबर फोर। ठीक, तो आपसे ए प्लस बी पूछा है, देयरफॉर ए कितना फाइव लिखेंगे, अब बी को फोर लिखेंगे, तो फाइव फोर में के नाइन हो जाएगा, ये जो है आंसर हो गया। ठीक है स्टूडेंट, इस प्रकार से आपका दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जो कि ये भी आपका अर्थमेटिक मीन ज्योमेट्रिक मीन से रिलेटेड हो गया। तो इस प्रकार से ध्यान दें, जब कभी लिस्ट वैल्यू कहे तो ए एम जी एम हम उसका उपयोग करते और लगाएंगे। और टर्म हमने आपको सब सिखा दिया कि जितने पावर ऊपर रहें एक्स वाई जेड के उतने पावर नीचे मिल जाइए ताकि वो इंटू करने में कट जाएं। तभी जब अगर एक्स वाई रह जाता तो कैसे हल कर पाते हैं ना, अब सब कट गए तो गिनती बची और उसमें से निकाल लिए तो फोर निकल आया, तो फाइव बाई फोर हो गया, जो कि ए बटे बी के बराबर गिवन ही है। तो ये ए आपका पाँच हो जाएगा, बी आपका फोर हो जाएगा, तो ये निकल आया तो ए प्लस बी की वैल्यू ज्ञात हो गई। एक स्टूडेंट एक क्वेश्चन और देखें, हम्म, अगला क्वेश्चन सब लोग दिख रहा है ठीक से, प्रकाश ठीक है? हम्म, देखिए फिर तीसरा क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, तीसरा है if A B C are positive number, are positive number in A P, in A P. आज हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आप लोगों को बता रहे हैं। A B C are positive number in A P, है ना, and given that, and given that दिया हुआ है A plus two B minus C into four B plus two C minus two A into C plus A minus B is equal to lambda A B C, lambda A B C. तो find the value of lambda, lambda का मान आपको बताना स्टूडेंट। इसको समझिए, ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन उससे थोड़ा सा हल्का है, है ना लेवल में, लेकिन फिर भी JEE Mains में ये आ सकता है क्वेश्चन, इस पर टाइप के ध्यान रखें। आप जैसे जानते हैं स्टूडेंट, ये ए बी सी जो है किसमें है, पॉजिटिव नंबर है, ए पी में है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है। तो जब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के आप शर्त जानते हैं ना, क्या होता है, वो क्या होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में जानते हो, बी माइनस ए बराबर सी माइनस बी, अर्थात हम लिख देते हैं बी माइनस ए बराबर सी माइनस बी, इसको इधर लाएंगे, इसका मतलब टू बी बराबर ए प्लस सी हुआ करता है। ठीक है, अब इन शर्तों, इन क्वेश्चन फैक्टरों में रखा जाना है, तो रखेंगे तो हम पहले अलग अलग रख दें फिर इकट्ठा ही रख दें। तो जैसे कल देखो ए इसमें उतारे प्रश्न में सीधे रखेंगे। अब देखो ये टू बी है, ठीक है, या ये पहले अलग अलग बना लें, जैसे A plus two B minus C, ये कितना हो जाएगा ए और प्लस टू बी में कितना रखेंगे ए प्लस सी और माइनस सी, तो माइनस सी प्लस सी करके बराबर टू ए हो जाएगा। तो इसी प्रकार से कितना है four B plus two C minus two A है, तो यहाँ इसको टू कर लें, टू इंटू टू बी, अब वो टू बी में ये वैल्यू रख देंगे कितना ए प्लस सी की, फिर plus two C minus two A हो जाएगा। अभी तो खोल देंगे तो कितना मिलेगा two A plus two C अब प्लस टू सी अब माइनस टू ए, तो minus two A plus two A cut जाएगा, तो टू सी टू सी मिलके फोर सी हो जाएगा। इसको आप फर्स्ट मानते चलें, आई वाले को सेकंड ले लें। ठीक है स्टूडेंट, इस प्रकार ध्यान रखिए। थर्ड थर्ड फैक्टर और है c plus a minus b. अब देखो सी प्लस ए ही समझ लीजिए, टू बी रख दीजिए इसके स्थान में, ये हो जाएगा टू बी और ये माइनस बी, तो कट के बी हो जाएगा, इसको आप थर्ड मान लीजिए, ठीक है। तो इन तीनों को आप मल्टीप्लाई कर दिए, क्योंकि मल्टीप्लाई ही दिया ही है, तो मल्टीप्लाई कर मैंने one into two into three करने पर, ठीक है, by first into second third, तो क्या ये गुणा करेंगे लेफ्ट में, तो लेफ्ट में लिख देंगे गुणा जो जितना लिखा हुआ है, यानी कैसे लिखेंगे a plus two b minus c, और ये फिर उतार देंगे four b plus two c minus two a, और फिर c plus a minus b, ये हो गया। अब राइट में कितना है, राइट में देखिए इसका टू ए आया है, इसका four, two a into four c into b, तो गुणा कितना हो जाएगा चार दूनी आठ, आठ ए बी सी, ठीक है स्टूडेंट, ये दिया हुआ आया हुआ, ठीक, ये हो गया आपका। अब जो एट ए बी सी और इस फैक्टर में, इस व्यंजक में दिया जो गया है वो क्या दिया है, बराबर दिया है लेमडा ए बी सी के इक्वल दिया हुआ है, उसी से कंपेरिजन कर लीजिए, ए बी सी से ए बी सी कट जाएगा, ये ए बी सी से ए बी सी कट, तो लेमडा में कितना एट आ गया, therefore lambda is equal to eight, ये आंसर हो गया। इसको भी समझ लीजिए, अच्छा ही क्वेश्चन है, ठीक है, उससे लो ज़रूर है लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मेंस में ज़रूर आ सकता है, ध्यान दें। इस प्रकार से ये जो हम JEE Mains और एडवांस लेवल क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, तरह तरह के हम कठिन और बढ़िया अच्छे क्वेश्चन बताते हैं, बता भी रहे हैं। मतलब आपको जो प्रॉब्लम है वो कठिन हो लेकिन उसका मेथड जो है ईजी हो, इस ढंग से हम इसको, है ना, ईजी सोल्यूशन इसका हो, तो उस ढंग से हम पढ़ाने का आप लोग प्रयास कर रहे हैं। तो आप लोग इसको ठीक से पढ़ें और समझें, वीडियो के प्यारे बच्चों लास्ट देखा करें। ये आपको कहना मेरा वीडियो कैसे लगा, पिछला वीडियो भी आप कमेंट बॉक्स में बताया करें, ठीक है। हाँ, तो इधर अपने अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर भी करें। नेक्स्ट आपको नेक्स्ट वीडियो पढ़ाएंगे, इतना पर्याप्त है। Thank you, next अगले वीडियो में।